एक दफ़ा एक जंगल में दो चिड़िया रहती थीं। एक लाल चिड़िया थी और दूसरी सब्ज चिड़िया। लाल चिड़िया बहुत खुश मिजाज और हमेशा हंसने वाली होती थी। सब्ज चिड़िया बहुत संजीदगी से रहती थी और हमेशा फिक्रमंद रहती थी। एक दिन लाल चिड़िया जंगल में घूम रही थी जब उसे एक बहुत बड़ा फूल मिला। फूल बहुत खूबसूरत था और उसकी खुशबू बहुत खुशगवार थी। लाल चिड़िया ने फूल को उठाया और उसे अपने घर ले गई। सब्ज चिड़िया ने लाल चिड़िया को फूल के साथ आती हुई देखा तो वो बहुत हैरान हुई। उसने पूछा, ये फूल कहाँ से मिला? लाल चिड़िया ने कहा, मैं जंगल में घूम रही थी जब मुझे ये मिला। ये बहुत खूबसूरत है ना? सब्ज चिड़िया ने कहा, हाँ, ये बहुत खूबसूरत है, लेकिन ये बहुत खतरनाक भी है। ये एक जहरीला फूल है। लाल चिड़िया ने कहा, जहरीला? ये तो बहुत अजीब है। मैंने पहले कभी जहरीले फूल नहीं देखी थी। सब्ज चिड़िया ने कहा, ये वाकई जहरीला है। अगर तुम उसे खा लो तो तुम मर जाओगे। लाल चिड़िया ने फूल को देखा और उसे फेंक दिया। उसने कहा, शुक्रिया कि तुमने मुझे बताया। मैं ये फूल नहीं खाऊँगी। सब्ज चिड़िया ने कहा, अच्छा है कि तुमने मुझे सुना। अब चलो घर जाएँ और कुछ खाएँ। लाल चिड़िया ने कहा, हाँ, चलो जाएँ। लाल चिड़िया ने सब्ज चिड़िया का शुक्रिया अदा किया कि उसने उसे जहरीले फूल के बारे में बताया। उसने सीखा कि हमेशा दूसरों की बात सुननी चाहिए।